नमस्कार दोस्तों, मैं राहुल मिश्रा और मैं आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Oliveboard SSC exam में। उम्मीद करता हूं कि मैं लाइव हो गया हूं, मेरी आवाज़ जो है वो आप सभी तक पहुंच पा रही है। कैसे हैं आप सभी? दो तीन दिन के लिए माफ़ी चाहूँगा कि दो तीन दिन आपका Current Affairs नहीं आ पाया, लेकिन यकीन मानिए कि जितना आपको इस Current Affairs का इंतज़ार रहता है उससे कहीं ज़्यादा मुझे इस बात की चिंता रहती है कि आपको Current Affairs देना है। तो अगर मैं कभी भी इस तरह का छुट्टी लेता हूँ या एक दो दिन Current Affairs आपका नहीं आ पाता है, तो मंथ में ऐसा हो ही जाता है कि एक आध दिन मुझे एक्स्ट्रा छुट्टी लेनी ही पड़ती है। उसकी कई सारी वजह हो जाती हैं, कभी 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 स्वास्थ्य संबंधी दिक्कत, कभी नेट संबंधी दिक्कत, तो कुछ ना कुछ होता ही रहता है। लेकिन आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आपका जो Current Affairs अगले दिन आएगा उसमें आपके पिछले न्यूज़ कवर होते चले जाएंगे, तो आपको एकदम भी चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, एकदम भी परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आज Current Affairs आठ बजे आ रहा है, कल Current Affairs अभी इस वीक थोड़ा बहुत ऐसा रहेगा कि सात बजे आएगा, किसी दिन छः बजे आएगा। मोस्टली अब ये Current Affairs नेक्स्ट वीक से एकदम फिक्स टाइम पे सुबह छः बजे आना शुरू हो जाएगा, और इसलिए थोड़ा सा अभी एक दो दिन कर लीजिए। अभी आठ बजे का टाइम नहीं कर सकता हूँ मैं, आठ बजे कुछ और चीज़ें होती हैं, फिर मेरा पूरा सिस्टम डिले हो जाता है, तो सुबह इसको छः बजे करने का प्लान है। लेकिन उसके लिए मुझे जो रात वाली क्लास है उसको थोड़ा सा छोटा करना पड़ेगा, क्योंकि फिर मैं रात में जल्दी काम खत्म हो जाए मेरा और फिर मैं सुबह के लिए Current Affairs जल्दी बना पाऊँ, तो ये थोड़ा सा ट्रेड ऑफ चल रहा है इसके बीच में। फिलहाल रीजनिंग बाय rahul mishra के नाम से टेलीग्राम ग्रुप है, ये आप ज्वाइन कर लीजिए। Current Affairs आपका कभी भी आएगा, उसकी पीडीएफ कभी भी आएगी, आपको वीडियो के आपको इस चैनल पर सारी चीज़ें उपलब्ध हो जाएंगी। ठीक है, आइए देख लेते हैं आज के हमारे हेडलाइंस क्या हैं, यानी कि पिछले दो तीन दिन के हमारे हेडलाइंस क्या हैं। दो अप्रैल को मनाया गया विश्व ऑटिज्म जागरूकता दिवस। विक्टर ओरबान हंगरी के प्रधानमंत्री के रूप में चौथा कार्यकाल जीता। लास वेगास में चौसठवें ग्रैमी अवार्ड्स का आयोजन किया गया। फीफा ने विश्व कप कतर 2022 के आधिकारिक शुभंकर लाइव का अनावरण किया। Sankalp Taru foundation blockchain launch करने वाला पहला भारतीय एनजीओ बना। केंद्रीय खेल मंत्री ने खेलो इंडिया 2021 के लोगो, शुभंकर और गान को लॉन्च किया। दिल्ली में मेरठ कॉरिडोर के लिए भारत की पहली रैपिड रेल का अनावरण हो गया है। एन मारिया एमटी ने राष्ट्रीय भारोत्तोलन चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीता। कोंकण रेलवे 100% विद्युतीकरण करने वाला भारत का पहला रेलवे बना। डॉक्टर एस राजू बने भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण के नए महानिदेशक, जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया।
पुस्तक crunch time Narendra Modi national security crisis का विमोचन किया गया। पोखरण भारतीय सेना ने किया वहां पर एक हवाई अभ्यास। और आईसीसी महिला विश्व कप ऑस्ट्रेलिया ने सातवीं बार खिताब जीता। देश में सबसे कम बेरोजगार बेरोजगारी दर वाले राज्यों में पहले स्थान पर छत्तीसगढ़ है। आंध्र प्रदेश का पहला सी ऑटो तिरुपति में स्थापित किया गया है। अब कर लेते हैं प्रीवियस डे रिवीजन, यानी कि दो तीन दिन पहले हमने क्या पढ़ा था उसको पकड़ लेते हैं। अंधता निवारण सप्ताह के अवसर पर प्रिवेंट ब्लाइंडनेस ने किस वर्ष को बच्चों का दृष्टि वर्ष घोषित किया है? ये कौन सा आ गया भाई? इसको छोड़ दीजिए अभी, आज today current affairs पहले कर लीजिए। वो वाला पिछले दिन का आ गया जो मैंने आपको अभी न्यूज कवर कराई नहीं है, तो इसको हम लोग धीरे धीरे कवर करते चले जाएंगे, ठीक है। अभी ये जो है वो उस तरह का है कि जो अभी हम लोग ने पिछले दिन मतलब बना था करंट अफेयर, लेकिन अभी मैंने वो न्यूज आपको कवर कराई नहीं है, तो जैसे मैं कवर कराऊंगा वो आपको करा दूंगा, ठीक। चलिए फिलहाल आज की करंट अफेयर्स में सबसे पहले देखते हैं कि विश्व ऑटिज्म जागरूकता दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है। ये सारी न्यूज आपकी कवर हो जाएगी, आप टेंशन मत लीजिए, एक दो दिन और करंट अफेयर्स करेंगे तो सब कवर हो जाएगा, ठीक है। सर रोज कराया करिए, करंट अफेयर्स के बिना दिन जो है वो अधूरा अधूरा सा लगता है यार। मैं भी चाहता हूँ कि रोज आप करंट अफेयर्स करें, है ना, परेशान ना हो, तो टेंशन मत ले। लेकिन चौबीस ही घंटे होते हैं और उसमें आदमी कितना काम करेगा, फुल फुल एकदम हंड्रेड परसेंट काम कर रहा हूं मैं। तो विश्व ऑटिज्म जागरूकता दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? ये हर साल दो अप्रैल को मनाया जाता है। ऑटिज्म जो है ये व्यवहार से संबंधित एक बीमारी है। इसमें बच्चों में मतलब अकेला में रहने की प्रवृत्ति जागृत हो जाती है, कुछ कम्युनिकेट करने में दिक्कत होती है उनको, उनके व्यवहार में बदलाव आ जाता है। तो इसको लेकर के हर साल दो अप्रैल को वर्ल्ड ऑटिज्म जागरूकता दिवस मनाया जाता है। इस बार इसकी थीम है inclusive quality education for all, यानी कि सभी के लिए समावेशी गुणवत्तापूर्ण शिक्षा। ऑटिज्म के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए दो अप्रैल को विश्व ऑटिज्म जागरूकता दिवस मनाया जाता है। और इसका मेन मोटिव यह है कि ऑटिज्म के बारे में लोगों को बताया जाए, क्योंकि कई सारे ऐसी फैमिलीज होती हैं जो जान ही नहीं पाते हैं कि उनका बच्चा नॉर्मल नहीं है। हो सकता है कि वो ऑटिज्म की समस्या से ग्रस्त हो और वो बच्चे पर अनावश्यक दबाव बनाते हैं, उसका इलाज नहीं करवाते हैं। तो ये सारी चीजें अलग उसके बारे में जागरूकता फैलाने के लिए है। और विश्व आत्मकेंद्रित जागरूकता दिवस दो हज़ार बाईस का विषय है सभी के लिए समावेशी गुणवत्ता शिक्षा। तो सभी के लिए समावेशी गुणवत्तापूर्ण शिक्षा। इसके अलावा दो अप्रैल को मनाया गया अंतर्राष्ट्रीय बाल पुस्तक दिवस, इंटरनेशनल चिल्ड्रन बुक डे।
दो अप्रैल को यह भी मनाया गया है। 2022 में कनाडा में इस चुनी हुई थीम के साथ अंतर्राष्ट्रीय बाल पुस्तक दिवस की मेजबानी कर रहा है, यानी इस बार इसका जो मेजबान देश है, इस पुस्तक हर साल इसका एक अलग थीम कंट्री होता है। इस बार इसका जो थीम कंट्री है, जो आपका मेजबान कंट्री है, वो है कनाडा। कहानियां पंख हैं जो आपको हर दिन उड़ने में मदद करती हैं। Stories are the wings that help you fly every day. यह दिन उन्नीस सौ सड़सठ में स्थापित किया गया था। हंस क्रिश्चियन एंडरसन के जन्मदिन पर यह इसके आसपास मनाया जाता है। प्रतिवर्ष IBBY का एक अलग राष्ट्रीय खंड ICBD का अंतर्राष्ट्रीय प्रायोजक होता है। IBBY यानी international board of book, international board of book. तो ये जो है ये अलग अलग देशों में अलग अलग होते हैं, हर साल अलग अलग देश इसको आयोजित करवाते हैं। इस बार कौन आयोजित करवा रहा है? कनाडा। तो अंतर्राष्ट्रीय बाल पुस्तक दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? दो अप्रैल को। इसके अलावा चार अप्रैल के बारे में बात करते हैं। चार अप्रैल को मनाया जाता है अंतर्राष्ट्रीय खान जागरूकता दिवस। खान मतलब mine, international mines awareness day, क्योंकि माइंस में बड़े बड़े विस्फोट किए जाते हैं माइंस को तोड़ने के लिए, तो उसके बारे में सेफ्टी मेजर्स को लेकर के ये दिन मनाया जाता है। या बारूदी बारूदी सुरंगों से उत्पन्न खतरों के बारे में जागरूकता बढ़ाने और सरकार द्वारा खान कार्यक्रम विकसित करने के लिए मनाया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय खान जागरूकता दिवस 2022 का जो विषय है वो है safe ground, safe steps and safe home. Safe ground, safe step and safe home. महासभा ने 8 दिसंबर 2005 को घोषित किया था। प्रत्येक वर्ष की 4 अप्रैल को अंतर्राष्ट्रीय खान जागरूकता दिवस मनाया जाएगा। पहला अंतर्राष्ट्रीय खान जागरूकता दिवस 2006 में मनाया गया था। तो हमने अभी कौन कौन से डे देखे? 2 अप्रैल को हमने देखा ऑटिज्म जागरूकता दिवस, 2 अप्रैल को इंटरनेशनल चिल्ड्रन बुक डे और 4 अप्रैल को अंतर्राष्ट्रीय खान जागरूकता दिवस यानी कि inter, international international mines awareness day, international day of mines awareness. इसकी इसकी थीम है safe ground, safe step and safe home. अगली जानकारी, अप्रैल 2022 में विक्टर ओरबान के देश के प्रधानमंत्री के रूप में चुने गए हैं। तो आपको याद होंगी कटालिना नोवाक। कटालिना नोवाक जो है वो अभी हाल ही में हंगरी की प्रेसिडेंट चुनी गई थी और ये आपके हंगरी के प्रधानमंत्री चुने गए। कहाँ के प्रधानमंत्री चुने गए? हंगरी के प्रधानमंत्री चुने गए। हंगरी की राजधानी क्या है? हंगरी की राजधानी बुडापेस्ट है। हंगरी कहाँ का कंट्री है? यूरोपियन कंट्री है। विक्टर ओरबान ने 3 अप्रैल 2022 को हंगरी के प्रधानमंत्री के रूप में लगातार चौथा और पांचवां समग्र कार्यकाल जीता है, यानी कि ओवरऑल वो पांच बार प्रधानमंत्री बन चुके हैं, लगातार चार बार प्रधानमंत्री बने हैं। तो वो पहले ही यूरोपीय संघ में सबसे लंबे समय तक शासन करने वाले सरकार के प्रमुख है, यानी कि पूरे यूरोपियन यूनियन में जितने कंट्री हैं, 28 कंट्री हैं, उनमें से सबसे ज्यादा समय तक एक ही पद पर बने रहने का जो रिकॉर्ड है वो इन्होंने कायम किया है विक्टर ओरबान ने। इसके अलावा अभी हाल ही में जो लोग चुने गए उनके बारे में बात कर लेते हैं, जैसे रॉबर्ट अबेला। रॉबर्ट अबेला अभी हाल ही में माल्टा के प्रधानमंत्री चुने गए। कहां के चुने गए? माल्टा के। सरदार बारदी मुखमदेव, ये तुर्कमेनिस्तान के राष्ट्रपति चुने गए, तुर्कमेनिस्तान के राष्ट्रपति चुने गए सरदार बारदी मुखमदेव। और Yoon Suk Yeol the South Korea, ये साउथ कोरिया के राष्ट्रपति चुने गए। गैब्रियल बोरिक चिली के राष्ट्रपति चुने गए। स्केतालिना नोवाक हंगरी की पहली महिला प्रेसिडेंट चुनी गई, हंगरी की पहली महिला प्रेसिडेंट चुनी गई। ठीक है, तो ये अभी हाल ही में जो हेड ऑफ स्टेट चुने गए उनके बारे में। रॉबर्ट अबेला जो हैं वो आपके माल्टा के चुने गए हैं। सरदार बारदी मुखम्मदेव जो है तुर्कमेनिस्तान के, योन सुक योल जो है साउथ कोरिया के, गैब्रियल बोरिक चिली के और कैटलिना नोवाक हंगरी की प्रेसिडेंट अभी हाल ही में चुनी गई हैं। अगली जानकारी तो चलते हैं, ग्रैमी अवार्ड की घोषणा हो गई है और ग्रैमी अवार्ड के चौसठवें संस्करण की घोषणा हुई है। ग्रैमी अवार्ड संगीत के क्षेत्र में दिए जाते हैं, लगभग 28 कैटेगरी में ये पुरस्कार दिए गए हैं। इस बार दो भारतीय और एक पाकिस्तानी को भी ये पुरस्कार मिला है, उनके नाम आपको याद रखने होंगे। ग्रैमी अवार्ड का संबंध किससे है? संगीत की दुनिया से संबंधित है, मतलब कि जैसे पॉप एल्बम हो गया, रैप एल्बम हो गया, एल्बम ऑफ द ईयर हो गया, दुनिया भर के इसमें अवार्ड दिए जाते हैं। 28 कैटेगरी में ये अवार्ड दिए जाते हैं। मैं इंपॉर्टेंट आपको बता दे रहा हूं कि चौसठवें ग्रैमी अवार्ड में 28 कैटेगरी में अवार्ड दिए गए हैं। इसमें भारतीय मूल के music composer Ricky Kej, Ricky Kej नाम इनका याद रखिएगा क्योंकि ये भारतीय मूल के हैं। रिकी केज के album Divine Tides, Ricky Kej का album Divine Tide, Ricky Kej का एल्बम डिवाइन टाइड के लिए ग्रैमी अवार्ड जीता है। इसके अलावा भारतीय संगीतकार फालूसा, भालूसा भी आप याद रख सकते हैं, एल्बम आर रहमान के लिए, आर रहमान के लिए अवार्ड दिया गया है। जबकि अरोज आफ्ताब ग्रैमी अवार्ड जीतने वाली पहली पाकिस्तानी महिला बनी है। अरोज आफ्ताब ग्रैमी अवार्ड जीतने वाली पहली पाकिस्तानी महिला बन गई है। ठीक है, हाँ पहली, हाँ बिल्कुल सही बात है, पहली इंडियन जो ग्रैमी अवार्ड पाई थी वो थी तन्वी शाह। बहुत बढ़िया दीक्षा, बिल्कुल सही, तन्वी शाह जो है वो पहली भारतीय थी जिनको ग्रैमी अवार्ड मिला था। इसके अलावा आपको क्या ध्यान रखना चाहिए, मतलब आपने रिकी केज का नाम याद रखा, फालू शाह का नाम याद रखा, आफोज आफ्ताब का नाम रख, याद रखा, क्या और याद रखना है? सिर्फ एक चीज याद रखिएगा, song of the year, song of the year leave the door open, Bruno Mars और एंडरसन पाक, ये नाम याद रखिएगा। Song of the year Grammy award में किसको दिया गया है? लीव द डोर ओपन, दरवाजे खुले रखो, है? दरवाजे खुले रखो, कोई भी अंदर आ जाए चोरी कर ले। और बेस्ट एक और है, एक और, एक और, एक और, एक और, एक और, काने वेस्ट वाला best rap song Kanye West, क्योंकि काने वेस्ट बहुत बड़ी सेलिब्रिटी है, इसलिए इनका भी आप याद रखो। बाकी आपको याद रखने की कोई खास जरूरत है नहीं, केवल ये याद रखिएगा song of the year leave the door open Bruno Mars और एंडरसन पाक को दिया गया है। Best rap song Kanye West को दिया गया है। Best rock performance Foo Fighters को दिया गया है। Best country album starting over को दिया गया है। बेस्ट प्रोग्रेसिव एंड लग्जरी, आप पढ़ने को तो पढ़ ही सकते हो, लेकिन जो याद रखने लायक है, जो एग्जाम में पूछा जा सकता है, वो यही है। ठीक है, इसको याद रखिएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं।
हाँ जी, म्यूजिक का बिगेस्ट अवार्ड है ये। ग्रैमी को आप म्यूजिक का नोबल भी कह सकते हैं, कहा नहीं जाता लेकिन कह सकते हो, म्यूजिक का सबसे बड़ा अवार्ड है ग्रैमी अवार्ड। बड़ा क्या है, जो पाश्चात्य देश दे देते हैं, उन्होंने ही शुरू किया है अवार्ड देने की परंपरा, तो वही जो उनको अच्छा लगता है वही, मतलब ऐसा क्या है, भारतीय संगीत में क्या कमी है? भारतीय संगीत तो इतना समृद्ध है कि बादलों से पानी बरसा दे, दिए जला दे, टेक्निकल इतना समृद्ध है, लेकिन उसको नहीं मिलेगा ग्रैमी अवार्ड। क्यों? क्योंकि लोगों को समझ ही भी नहीं आएगा, लोगों को तो वही समझ में आएगा। चलो आगे बढ़ते हैं। हाल ही में फीफा ने फीफा विश्व कप 2022 के लिए आधिकारिक शुभंकर के रूप में लाइव का अनावरण किया है। लाइव का मतलब होता है श्रेष्ठ खिलाड़ी, अरबी भाषा का शब्द है श्रेष्ठ खिलाड़ी। और आप देख सकते हैं ये अपना मतलब वो लोग सर पे जो पहनते हैं उसी के ऊपर इन्होंने कुछ बना दिया है, ये उड़ रहा है, थोड़ा सा पॉजिटिविटी लग रही है इसके आने से, मतलब अच्छा लग रहा है इसको देख करके। तो इसका नाम क्या है? लाइव। तो ये जो फीफा विश्व कप 2022 होने वाला है ये कहाँ होने वाला है? कतर में। फीफा विश्व कप 2022 में कितनी टीमें हिस्सा लेंगी? 48 टीमें हिस्सा लेंगी। बाप रे, कितनी टीमें हिस्सा लेंगी? 48 टीमें हिस्सा लेंगी। 2026 का कब होगा? 2026 का कहां पर होगा? 2026 का फीफा विश्व कप यूएसए, मैक्सिको और कनाडा में होगा। 2026 का फीफा विश्व कप कहां पर होगा? यूएसए, मैक्सिको और कनाडा में होगा। सर मस्कट की बात छिड़ी है तो मस्कट ही पढ़ाएंगे, है ना, बाकी तब तो हम लोग करते ही रहते हैं। मस्कट आज बड़े दिनों बाद मिला है तो मस्कट ही पढ़ेंगे। कतर की राजधानी क्या है? दोहा, है ना। दोहा का हमाद अंतरराष्ट्रीय हवाई अड्डा है, उसको स्काई ट्रैक्स रैंकिंग में नंबर वन रैंकिंग मिली थी, और दिल्ली जो था उसको पैंतालीसवां रैंक मिला था। तो फीफा ने विश्व कप कतर 2022 के लिए आधिकारिक शुभंकर लाइव का अनावरण किया है। लाइव एक अरबी शब्द है जिसका मतलब होता है अति कुशल खिलाड़ी, सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी। 18 दिसंबर 2022 तक इसका आयोजन किया जाएगा। लाइव को उनकी युवा भावनाओं के लिए जाना जाएगा और हर जगह खुशी और विश्वास को फैलाएंगे ये। इसके अलावा अभी हाल ही में जो गेम्स होने वाले हैं उनके कुछ या हुए उनके कुछ मस्कट यहाँ पर मैंने इकट्ठे किए हैं। ये है आपका पेरी पेरी। ये कौन है? Peri peri. पेरी पेरी जो है आपके बर्मिंघम में कॉमनवेल्थ गेम होने वाले। कहां पर होने वाले हैं? बर्मिंघम में। दिखाई दे रहा है आपको? पेरी पेरी बर्मिंघम में कॉमनवेल्थ गेम होने वाले हैं, उसका मस्कट क्या है? Peri peri. इसके अलावा आपके 19वें एशियन गेम होने वाले हैं। 19वें एशियन गेम कहां पर होंगे? हांगझोउ चाइना में। ये कहां पर होंगे? हांगझोउ चाइना में। इसके तीन मस्कट हैं। कॉन्ग कॉन्ग, कॉन्ग लिख देता हूं, कॉन्ग कॉन्ग, चेन चेन, चेन चेन और लियान लियान, लियान लियान, मतलब हर नाम दो बार है। Kong Chen Lian, Kong Kong Chen Chen Lian Lian. ये है बिग डोएन डोएन। ये कौन है? ये है बिग डोएन डोएन, पांडा है ये। बिग डोएन डोएन, बिग डोएन डोएन, ये आपका बीजिंग शीतकालीन ओलंपिक का मस्कट था, बीजिंग विंटर ओलंपिक का मस्कट था, बीजिंग विंटर ओलंपिक का मस्कट था। बीजिंग विंटर ओलंपिक हुए ना अभी, तो उसका मस, मस्कट था बिंग डोएन डोएन, बिग डोएंग डोएंग के नाम याद रखिएगा, बिंग डोएंग डोएन, बिंग, बिग लिख दिया है, बिंग है, Bing, B I N G, Bing, Bing Dwen Dwen. ये कौन है? मिराई टोवा और सोमाइटी, मिराई टोवा और सोमाइटी, ये आपके टोक्यो ओलंपिक और टोक्यो पैरालंपिक के मस्कट हैं। ये टोक्यो ओलंपिक का मस्कट था, ये टोक्यो पैरालंपिक का मस्कट था, ठीक है। तो पेरी पेरी किसका है? बर्मिंघम में जो आपके कॉमनवेल्थ गेम होने वाले हैं उसका। Kong Kong Chen Chen Lian Lian Asian Games के मस्कट है, हांगझोउ चाइना में होंगे। बीजिंग में विंटर ओलंपिक हुए, बिंग डोएन डोएन, है ना, ऐसे ऐसे नाम रखते हैं कि मतलब चकरा जाए आदमी। मिराई टोवा और सोमाइटी, ठीक। इसके अलावा एक मस्कट और है नीरज खरगोश। नीरज खरगोश जो है, ये नीरज रैबिट, ये आपका केरल में पहली बार राज्य स्तर पर ओलंपिक होने वाले हैं। कहां पर होने वाले हैं? केरल में राज्य स्तर पर ओलंपिक होंगे। उसका मस्कट किसको बनाया गया? नीरज नाम के खरगोश को बनाया गया, ठीक है। हाँ जी, समझ में आ गया। आगे बढ़ते हैं। अगली जानकारी एक और मस्कट है, खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स, ये इस बार कहां पर आयोजित होने वाले हैं? खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम जो है वो इस बार दूसरा संस्करण है, कर्नाटक में आयोजित होगा। पिछली बार ही हो जाने थे बट कोविड नाइनटीन की वजह से रद्द कर दिए गए। उड़ीसा भुवनेश्वर में पहला संस्करण हुआ था, कर्नाटका में इसका दूसरा संस्करण होने वाला है। और ये देखिए एक हाथी जो है, इसका नाम है बीरा। इसका नाम क्या है? वीरा। तो इसका वीरा नाम का एक हाथी जो है वो आपका इसका मस्कट है, इसका क्या है? शुभंकर है। तो कर्नाटक के राज्यपाल थावरचंद गहलोत और केंद्रीय खेल मंत्री अनुराग सिंह ठाकुर ने 1 अप्रैल 2022 को बेंगलोर में खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स के लोगो, जर्सी, शुभंकर और गान का शुभारंभ किया है। गहलोत ने गेम का लोगो और आधिकारिक शुभंकर वीरा लॉन्च किया, जबकि अनुराग सिंह ठाकुर ने खेलों की आधिकारिक जर्सी के साथ साथ चंदन शेट्टी और निखिल जोशी द्वारा लिखे गए गान को शुभारंभ किया है। 2021 में कोविड के कारण इसे स्थगित कर दिया गया था। 2022-20 में ओडिशा द्वारा खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम के आयोजन के बाद यह दूसरा आयोजन होगा जो आपका कर्नाटक में होने वाला। कहां पर होने वाला है? कर्नाटक में होने वाला है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं।
अभी हाल ही में स्पोर्ट्स से जुड़े हुए Current Affairs की बात कर लेते हैं कि अभी स्पोर्ट्स में खेल में क्या-क्या आयोजन हुआ। वैसे रात में 9 बजे एक क्लास आ रही है Current Affairs की, 10 तारीख तक वो क्लास आएगी और उसके बाद फिर हम लोग रीजनिंग की क्लास को कंटिन्यू कर देंगे। स्विस ओपन 2022 बैडमिंटन, ये अभी हाल ही में किसने जीता? पीवी सिंधु ने जीत लिया है। सैफ अंडर 18, 18 वर्ष से कम आयु के लिए महिलाओं का जो चैंपियनशिप हुआ, साउथ एशियन फुटबॉल चैंपियनशिप, वो इंडियन वीमेन्स ने जीता, यानी कि भारतीय टीम ने जीता है सैफ अंडर 18, बांग्लादेश में ढाका में आयोजित हुआ था। दुनिया की नंबर 1 टेनिस खिलाड़ी एस्ले बार्टी ने अभी संन्यास की घोषणा कर दी थी। लक्ष्य सेन ने अभी हाल ही में इलेक्शन, इलेक्शन से हार गए थे फाइनल में और ऑल इंग्लैंड चैंपियनशिप में सेकंड पोजीशन हासिल की थी, यानी कि रनर अप रहे थे। इंडियन सुपर लीग की बात की जाए तो फुटबॉल का बना, बड़ा टूर्नामेंट है जो इस बार आपका हैदराबाद एफसी ने जीता है, आपका पहली बार केरला एफसी को हराकर पहली बार हैदराबाद एफसी ने इंडियन सुपर लीग जो फुटबॉल से जुड़ा हुआ टूर्नामेंट है उसको जीता। Formula one Bahrain grand prix अभी आयोजित हुई जिसमें फेरारी के चार्ल्स लेक्लर ने जीत हासिल की। बहरीन ग्रैंड प्रिक्स किसने जीती है? अभी आयोजित हुई थी, 10 दिन हुए होंगे मुश्किल से। फेरारी के चार्ल्स लेक्लर ने जीती है। पंकज अडवाणी ने अभी हाल ही में एशियन बिलियर्ड टाइटल को 8वीं बार जीत लिया है। पंकज अडवाणी ने ए, ए, 8वीं बार एशियन बिलियर्ड टाइटल को जीत लिया है। फिडे ने चेस ओलंपियाड जो है वो चेन्नई में कराने की बात की है और ये 44वां एडिशन होगा। फिडे ने इस बार चेस ओलंपियाड जो है वो चेन्नई में होगा क्योंकि ऑल इंडिया चेस फेडरेशन का मुख्यालय आपका चेन्नई में है। ऑल इंडिया चेस फेडरेशन के वर्तमान समय में अध्यक्ष कौन है? संजय कपूर। और इसी वजह से ये आपका फिडे जो कि शतरंज की सबसे बड़ी संस्था है वो आयोजित करवा रही है। भारत में वर्तमान समय में कितने ग्रैंड मास्टर हो चुके हैं? 73। 73 नंबर पर कौन बने हैं? Bharat Subramaniam. German open badminton में लक्ष्य सेन ने सिल्वर मेडल जीता था। जर्मन ओपन बैडमिंटन में लक्ष्य सेन ने सिल्वर मेडल जीता था। इसके अलावा अहमदाबाद में अभी हाल ही में हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने 11वें खेल महाकुंभ का उद्घाटन किया। 11वें खेल महाकुंभ में मतलब जिसको भी खेलना है, जैसे भी खेलना है, जहां भी खेलना है, खेलो आके। 11वें खेल महाकुंभ का घोषणा किया। इसके अलावा याद रखिएगा मीराबाई चानू, मीराबाई चानू, मीराबाई चानू, साइखोम मीराबाई चानू, इनको अभी हाल ही में बीबीसी ने Indian sports women of the year का खिताब दिया। Indian sports women of the year का खिताब दिया। I S W O T Y बहुत बार पूछा गया है एग्जाम में। पिछली बार किसको मिला था? कोनेरू हम्पी को। इस बार किसको मिला है? मीराबाई चानू को BBC Indian sport women of the year का खिताब। अच्छा, इन्होंने बीबीसी ने इस बार आपका लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड भी दिया। किस खिलाड़ी को लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड दिया?
किस खिलाड़ी को लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड दिया? याद रखिएगा कर्णम मलेश्वरी को। कर्णम मलेश्वरी को बीबीसी ने इस बार लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड दिया। ठीक है, याद रखेंगे, याद तो रहता ही है। ग्यारहवें खेल रत्न खेल महाकुंभ अहमदाबाद में है, लिखा तो है इन अहमदाबाद। चलिए आगे बढ़ते हैं। एक अप्रैल 2022 को ब्लॉकचेन लॉन्च करने वाला पर्यावरण संरक्षण के क्षेत्र में पहला भारतीय एनजीओ कौन सा बन गया है? तो ये दादा दादी दिखाई दे रहे हैं, ये एक एनजीओ चलाते हैं, इनका नाम है फाउंडेशन संकल्प तरु। संकल्प तरु एक ऐसा एनजीओ है जिसमें आप पेड़ दान कर सकते हैं, पेड़ आप उनसे खरीद सकते हैं, आप लोकेशन दे सकते हैं कि भाई यहाँ पर पेड़ आप लगा दीजिए, उस जमीन को आप दान कर सकते हैं, तो मतलब पेड़ लगाने को लेकर के है। अब आप सोचेंगे कि सर इसमें ब्लॉकचेन का क्या काम है? देखिए, जब कोई चीज दान दी जाती है तो अक्सर लोगों के मन में ये भ्रम रहता है कि मान लीजिए मैंने इनको पांच सौ रुपए दान किए हैं तो हो सकता है ये पांच सौ रुपए का पता नहीं क्या करें, ये उस कहीं और लगा दें। तो ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी एक ऐसी टेक्नोलॉजी होती है जिसमें सारा डेटा जो होता है वो डिसबर्स फॉर्म में होता है। डिसबर्स फॉर्म का मतलब ये हो गया कि एक कंप्यूटर पे डेटा नहीं रहेगा, आपके मान लीजिए चार कंप्यूटर जुड़े हुए हैं तो चारों कंप्यूटर पे सेम डेटा रहेगा। ऐसे में अगर किसी को एक डेटा पे बदलाव करना है तो उसे सारे कंप्यूटर पे जा जाके उस डेटा पे बदलाव करना होगा, यानी कि हर एक नोड पर बदलाव करना होगा, तभी जाके वो डेटा चेंज किया जा सकेगा। मान लीजिए किसी ने पांच सौ रुपए यहां पर दान किए, अब पांच सौ रुपए यहां पे दान हुए तो यहां पर भी दिखेगा कि हाँ पांच सौ रुपए दान हो गए, यहां पर भी दिखेगा कि पांच सौ रुपए दान हो गए, और यहां पर भी दिखेगा पांच सौ रुपए दान हो गए, क्योंकि जब एंट्री होती है तो वो सभी जगह होती है, लेकिन जब आप कहीं पर डिलीट मारोगे तो वो आप एक ही जगह मार पाओगे। इससे क्या पता चलता है, इससे थोड़ा सा विश्वास बढ़ेगा कि जो संकल्प तरु के ऊपर लोगों का विश्वास आएगा कि नहीं यार ये ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी पे काम कर रहा है, मतलब इसका डेटा कहीं से भी छुपा नहीं है, कहीं पर भी ये ओपन एंडेड डेटा है। तो ये ओपन एंडेड डेटा होने की वजह से ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी को यूज कर रहे हैं ताकि इनके फाउंडेशन पर लोगों का और ज्यादा विश्वास आए ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी पे। ठीक है, हाँ जी, तरु मीन्स पेड़। ये पहला एनजीओ है जो ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी को प्रयोग कर रहा है और ये अच्छी बात है, धीरे धीरे ये प्रैक्टिस सभी में आएगी। तो एनजीओ का वाकई में कुछ एनजीओ बहुत अच्छा काम करते हैं और कुछ एनजीओ तो मैंने ऐसे देखे कि भाई एक दो साल में मतलब उनके गाड़ी बंगले घर पता नहीं कहाँ पहुंच जाते हैं, बड़े ताजमहल जैसे घर हो जाते हैं। तो ऐसा भी होता है, ऐसा नहीं कि नहीं होता, होता है। संकल्प तरु पूरे भारत में 25 राज्यों केंद्र शासित प्रदेशों में वृक्षारोपण गतिविधियों पर काम करने वाली सबसे बड़ी और भारतीय गैर लाभकारी संस्थाओं में से एक है। अगला, दिल्ली टू मेरठ कॉरिडोर के लिए पहली रैपिड रेल का अनावरण मार्च 2022 में हो गया है। और यहां पर आप कुछ चीजें देख सकते हैं, जैसे आप यहां पे देखेंगे गाजियाबाद है, मतलब गाजियाबाद यहां का इस पूरे ट्रांजिशन का सबसे ऊंचा स्टेशन होगा। मेरठ जा रही है ट्रेन एनसीआरटीसी, एनसीआरटीसी मतलब national capital region train corporation, ऐसा इसका पूरा नाम है।
तो national capital region transport corporation Delhi से मेरठ कॉरिडोर के लिए भारत की पहली रैपिड रेल का अनावरण मार्च 2022 में राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र परिवहन निगम द्वारा किया गया है। रीजनल रैपिड ट्रांजिट सिस्टम जो ट्रेन है ये दिल्ली गाजियाबाद मेरठ पर चलेगी और मात्र 55 मिनट में आपको बयासी किलोमीटर की दूरी तय करवा देगी। क्षेत्रीय कॉरिडोर पर बिजनेस पर इसमें भी क्या होगा, नॉर्मल कोच भी होंगे, प्रीमियम कोच भी होंगे और इस तरीके के ये मतलब एक तरह से कंफर्टेबल वाली ट्रेन होगी और इसको बाद में कार्गो सर्विस में भी चेंज करने को किया जा रहा है। रैपिड रेल ट्रांजिट सिस्टम ये इस तरह के सिस्टम होंगे जो काफी तेजी से आपको यात्रा करवाएंगे, यानी आप दिल्ली से मेरठ आप, आप, आप पचपन मिनट में पहुंच सकते हैं। रेलवे से जुड़ी हुई एक और जानकारी है, हाल ही में किस रेलवे जोन ने जोन ने सौ प्रतिशत विद्युतीकरण पूरा कर लिया है? तो कोंकण रेलवे जो है इसने अपना पूरा सौ प्रतिशत विद्युतीकरण पूरा कर लिया है। भारत सरकार का लक्ष्य है कि दो हज़ार तेईस तक 2023 तक भारतीय रेलवे अपने आप को ब्रॉड गेज नेटवर्क, जितना भी ब्रॉड गेज नेटवर्क है उसको पूरे तरीके से सौ प्रतिशत इलेक्ट्रीफाइड कर दे। अभी कई जगह पर नहीं है। कोंकण रेलवे कॉर्पोरेशन ने अपने पूरे 741 किलोमीटर मार्ग का विद्युतीकरण कर लिया है, जो रोहा महाराष्ट्र से ठाकुर कर्नाटक तक फैला हुआ है, जो रोहा महाराष्ट्र से ठाकुर कर्नाटक तक फैला हुआ है। प्रश्न ये बन सकता है कि पहला रेलवे जोन कौन सा है जिसने अपना पूरा इलेक्ट्रिफिकेशन कर लिया है, तो वो है कोंकण रेलवे। कहां से कहां तक है? महाराष्ट्र से कर्नाटक है। कब तक हमारा लक्ष्य है कि हम पूरा जितना भी ब्रॉड गेज नेटवर्क है उसको सौ प्रतिशत इलेक्ट्रीफाइड कर लेंगे, यानी विद्युतीकृत कर लेंगे, तो दिसंबर 2023 तक हम इसको पूरा कंप्लीटली इलेक्ट्रीफाइड कर लेंगे। कोंकण रेलवे लाइन देश के पश्चिमी तट के साथ गोवा, महाराष्ट्र, कर्नाटक से होकर गुजरती है। इसको करने की जरूरत नहीं है, लेकिन फिर भी आपको ये याद रखना है कि हाँ कौन सा रेलवे जोन है जो कंप्लीट हो गया है। रेल से जुड़ी हुई बात की जाए तो पहली किसान रेल जो आपकी चलाई गई थी वो महाराष्ट्र के देवलाली से बिहार के दानापुर तक चलाई गई थी। किसान रेल से जुड़े हुए प्रश्न पूछे जाते हैं। पहली किसान रेल देवलाली से लेके बिहार के दानापुर तक चलाई गई थी। सौवीं किसान रेल महाराष्ट्र के संगोला से लेके पश्चिम बंगाल के शालीमार तक चलाई गई थी। महाराष्ट्र के संगोला से लेके पश्चिम बंगाल के शालीमार तक चलाई गई थी। एक हजारवीं किसान रेल भी अभी चलाई गई, ये सावदा महाराष्ट्र से लेके आदर्श नगर नई दिल्ली तक चलाई गई। एक हजारवीं किसान रेल। किसान रेल तीन है, पहली देवलाली से लेके दानापुर तक, सौवीं संगोला से लेके शालीमार तक, एक हजारवीं महाराष्ट्र सवादा से लेके आदर्श नगर तक। पहली टेक्सटाइल ट्रेन उधना सूरत, उधना सूरत से लेके पटना तक, पहली टेक्सटाइल ट्रेन सूती कपड़े को लेकर के जो ट्रेन है उसकी बात की जा रही है। और एक सौवीं टेक्सटाइल ट्रेन चाल्टन से आपका संकरैल खड़गपुर, चाल्टन से सौवीं टेक्सटाइल ट्रेन, चाल्टन भी आपका गुजरात में ही है, चाल्टन से लेके संकरैल संकरैल खड़गपुर तक। इसके बाद सबसे लंबी ट्रेन जो मालगाड़ी भारत में चलाई गई थी उसका नाम था वासुकी, साढ़े तीन किलोमीटर की है। वर्तमान समय में रेलवे बोर्ड के अध्यक्ष जो है वो वीके त्रिपाठी है। वर्तमान समय में रेलवे बोर्ड के जो अध्यक्ष हैं वो कौन है? वीके त्रिपाठी। ठीक है, चलो नहीं, 500 इंपॉर्टेंट नहीं है। केरल की एन एम एन मारिया एमटी ने राष्ट्रीय भारोत्तोलन चैंपियनशिप में कौन सा पदक जीता है? तो भारतीय भारोत्तोलन चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल जीता है। आपसे यह प्रश्न पूछा जा सकता है कि एन मारिया एमटी किस खेल से संबंधित है। बहुत ढूंढने के बाद भी मुझे इनकी पिक्चर नहीं मिली है, इसलिए यहाँ पे पिक्चर नहीं आई है। कुछ लोग कहते हैं सर पिक्चर लगा दिया करिए, तो पिक्चर नहीं मिली इनकी मुझे, काफी ढूंढा मैंने, तो गोल्ड मेडल इन्होंने यहाँ पे जीत लिया है। केरल की एन मारिया एमटी ने कुल 231 किलोग्राम वजन उठाकर राष्ट्रीय रिकॉर्ड के साथ स्वर्ण पदक जीता। गुरदीप सिंह ने पुरुष वर्ग में कुल तीन सौ इक्यानवे किलोग्राम भार वर्ग उठाकर स्वर्ण पदक जीता है। यह प्रतियोगिता कहां आयोजित हो रही थी? यह प्रतियोगिता भुवनेश्वर में हो रही थी। सीनियर पुरुष और महिलाओं के साथ साथ युवा और जूनियर श्रेणियों की राष्ट्रीय भारोत्तोलन चैंपियनशिप में एन मारिया एमटी महिलाओं में, गुरदीप सिंह पुरुषों में स्वर्ण पदक जीता है। एक अप्रैल 2022 को भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण के नए महानिदेशक कौन बनाए गए हैं? तो 1 अप्रैल 2022 को एकदम नया अपॉइंटमेंट हो गया है, जियोलॉजिकल सर्वेयर ऑफ इंडिया, भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण सर्वेक्षक जो बनाए गए उनका नाम है doctor S Raju. Doctor S Raju, doctor S Raju ने 1 अप्रैल 2022 को भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण के महानिदेशक के रूप में पदभार ग्रहण किया है। वह श्री आर एस गरखल की स्थान लेंगे जो 31 मार्च 2022 को सेवानिवृत्त हुए थे। वर्तमान पद संभालने से पहले डॉक्टर राजू जीएसआई मुख्यालय में अतिरिक्त महानिदेशक और राष्ट्रीय प्रमुख मिशन 3 और 4 के पद पर कार्यरत थे। अभी हाल ही में कुछ अपॉइंटमेंट हुए उनके बारे में बात कर लेते हैं। IFS Renu Singh forest research institute of India की डायरेक्टर बनाई गई। Forest research institute of India की डायरेक्टर बनाई गई। अच्छा, डीजी फॉरेस्ट कौन है? डीजी फॉरेस्ट अभी अपॉइंटमेंट करा चुका हूं मैं आपको। डीजी फॉरेस्ट यानी भारतीय वन विभाग के डायरेक्टर जनरल, महानिदेशक, वन विभाग का सबसे बड़ा अधिकारी। तो फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट वन अनुसंधान संस्थान की डायरेक्टर बनाई गई doctor Renu Singh. Gilbert Houngbo ILO international labour organisation मुख्यालय जेनेवा स्विट्जरलैंड, मुख्यालय जेनेवा स्विट्जरलैंड के हेड बनाए गए Gilbert Houngbo. Natarajan Chandrasekhar Air India के चेयरमैन, एयर इंडिया के चेयरमैन, टाटा सन्स के तो चेयरमैन हैं ही, एयर इंडिया के भी chairman. Ranjit Rath oil India limited के हेड बनाए गए। T Raja Kumar FATF financial action task force के हेड बनाए जाएंगे, मार्कस प्लेयर की जगह लेंगे। Debashish Panda IRDA insurance regulatory development authority, insurance regulatory development authority के हेड बनाए गए। ए के गोयल नहीं है भाई, चंद्र प्रकाश गोयल है, सीपी गोयल, ए के गोयल बता रहे हो, सीपी गोयल है भाई।
आगे बढ़े, एक पुस्तक आई अभी, उसके बारे में चर्चा करते हैं। एक नई पुस्तक crunch time, Narendra Modi national security crisis किसके द्वारा लिखी गई है? अब तो लग रहा है हर कोई नरेंद्र मोदी जी के ही पर पुस्तक लिख रहा है। Priyam Gandhi Modi, a nation to protect, a nation to protect, ये पुस्तक किसकी है? प्रियम गांधी मोदी की, a nation to protect. Shriram Chaulia, ये पुस्तक श्रीराम चूलिया की। देखो, सुभाष चंद्र गौर गर्ग की the ten trillion dollar dream, the ten trillion dollar dream. Thomas Matthews की रतन एंड टाटा के ऊपर बायोग्राफी लिखी, रतन एंड टाटा आर्ट बायोग्राफी है थॉमस मैथ्यूज। तो ये पुस्तक Narendra Modi national security crunch time, ये किसने लिखी है? श्रीराम चूलिया। श्रीराम चूलिया जो है लिखित एक नई पुस्तक crunch time Narendra Modi national security crisis का विमोचन विदेश मंत्री राज्य मंत्री मीनाक्षी लेखी द्वारा किया गया है। वह ओपी जिंदल ग्लोबल यूनिवर्सिटी के Jindal school of international affairs के डीन है। पुस्तक भारत के बाहरी विरोधियों द्वारा उत्पन्न सुरक्षा खतरों के दौरान लिए गए निर्णयों पर जोर देती है। अभी हाल ही में जो पुस्तक चर्चा में रही अनफिल्ड बैरल्स, यानी कि भारत के अनफिल्ड बैरल जिसमें भारत में तेल खाली, ये पुस्तक लिखी थी ऋचा मिश्रा ने। Rest assured and autobiography Gundappa Vishwanath की ऑटोबायोग्राफी है, आर कौशिक द्वारा लिखी गई है। More than the more than just surgery, life lesson beyond operation theatre, doctor Thempton Hera, doctor Thempton Hera. Tomb of sand Booker international prize के लिए नामित हुई। गीतांजलि श्री की पुस्तक है रेत समाधि, रेत समाधि, टॉम्ब ऑफ सैंड गीतांजलि श्री की पुस्तक है, अभी चर्चा में रही। उंगली उर्वन एम के स्टालिन की बुक है, एम के स्टालिन की जीवनी है उंगली उर्वन, उंगली उर्वन एम के स्टालिन तमिलनाडु के मुख्यमंत्री। Blue book Amitabh Kumar, blue book Amitabh Kumar. A history of Shanti Niketan Uma Das Gupta, a history of Shanti Niketan Uma Das Gupta. A nation to protect Priyam Gandhi Modi. How to prevent next pandemic Bill Gates, how to prevent next pandemic Bill Gates. Golden boy Neeraj Chopra, Navdeep Singh Gill और अटल बिहारी वाजपेयी सागरिका घोष, अटल बिहारी वाजपेयी सागरिका घोष। ठीक है, ठीक, चलिए आगे बढ़ते हैं।
एक अप्रैल 2022 को भारतीय सेना की एयरबोर्न रैपिड रिस्पॉन्स टीमों द्वारा कहां पर एक हवाई अभ्यास किया गया? तो हवाई अभ्यास के बारे में आप ज्यादा बात नहीं करते क्योंकि आज शाम को हम लोग डिफेंस का करंट अफेयर रात में नौ बजे करने ही वाले हैं। तो बस इतना याद रखिएगा कि पोखरण में अभी हाल ही में भारतीय वायुसेना ने एक हवाई अभ्यास किया है। एक अप्रैल 2022 को भारतीय सेना ने एयरबोर्न रैपिड रिस्पॉन्स टीमों द्वारा हवाई अभ्यास किया गया। पश्चिम मोर्चे पर रैपिड रिस्पॉन्स क्षमताओं को मान्यता रखने के लिए पोखरण में प्रशिक्षण अभ्यास का आयोजन किया गया है। बस इसको ऐसे पढ़ लीजिए, ये इंपॉर्टेंट है। तीन अप्रैल 2022 को आईसीसी महिला क्रिकेट वनडे विश्व कप 2022 का खिताब किसने जीता है? तो पहली बात तो ये कहां हो रहा था? ये न्यूजीलैंड में हो रहा था। जीता किसने है? ऑस्ट्रेलिया ने। किसको हराया है? इंग्लैंड को हराया है। ऑस्ट्रेलिया ने किसको हराया है? इंग्लैंड को हरा करके आठवीं बार ये खिताब जीता है। कितने बार ये खिताब जीता है? आठवीं बार ये खिताब जीता है। ये उनका सातवां खिताब नहीं, आठवीं बार था यार, सातवां खिताब है। चलो ठीक, एक बार इसको कंफर्म करना। ये मुझे लग रहा है मैंने न्यूज़पेपर में आज आठवीं बार पढ़ा है, है ना? आज मुझे लग रहा है मैंने न्यूज़पेपर में आठवीं बार पढ़ा है, बट यहाँ पे सातवां कैसे लिख गया ये समझ में नहीं आ रहा। तो तीन अप्रैल 2022 को ऑस्ट्रेलिया को 2022 आईसीसी महिला क्रिकेट विश्व कप के विजेता का ताज पहनाया गया। उनका ये सातवां और आठवें में कंफ्यूजन है मुझे, इसको एक बार कंफर्म कर लेना आप लोग, ठीक है? एक बार कंफर्म कर लेना इसको। मैंने आज न्यूज़पेपर जब सुबह सुबह पढ़ा है तो शायद मैंने उसमें आठवीं बार पढ़ा, मुझे कुछ ऐसा याद आ रहा है। तो न्यूजीलैंड के क्राइस्टचर्च में हेगले ओवल में ऑस्ट्रेलिया ने फाइनल में इंग्लैंड को इकहत्तर रनों से हराया। एलिसा हेली विश्व कप के सेमीफाइनल पे शतक लगाने वाली खेल इतिहास की पहली महिला बन गई है। आपको बताना है इस बार आईसीसी के अवार्ड में वीमेन ऑफ द ईयर का खिताब किसको दिया गया? वीमेन ऑफ द ईयर का खिताब किसको दिया गया? वीमेन ऑफ द ईयर का खिताब किसको दिया गया? स्मृति मंधाना। स्मृति मंधाना। सर्वाधिक बार विश्व कप खेलने वाली भारतीय महिला क्रिकेटर कौन बनी है? मिताली राज। छह बार उन्होंने विश्व कप खेला है, छह बार उन्होंने विश्व कप खेला है, ठीक है। इसके अलावा अभी भारत ने अपना एक हजारवां वनडे मैच खेला था। अपना एक हजारवां वनडे मैच किसके खिलाफ खेला था? वेस्ट इंडीज के खिलाफ खेला था। एक हजारवां one day match one day international किसके खिलाफ खेला था? वेस्ट इंडीज के खिलाफ खेला था। अभी हाल ही में अंडर 19 विश्व कप जीता है। हाँ ठीक है, अब मुझे याद आ गया, ठीक है। अंडर 19 विश्व कप किसने जीता है? ये इंडिया ने जीता है। किसको हराया था भारत ने? किसको हराया था अंडर 19 विश्व कप में? ये कहां पर हुआ था? ये एंटीगुआ में होता। बताओ भाई, भारत ने किसको हराया था अंडर 19 विश्व कप में? यश धुल कप्तान था। अंडर 19 विश्व कप ने इंडिया ने किसको हराया था?
इंग्लैंड को हराया था, है ना। और यहां पर भी ये इंग्लैंड ही हारी है, दोनों जगह इंग्लैंड ही हारी। इंग्लैंड की बहुत बुरी हालत है, बार बार हार रही है। आगे, centre for monitoring Indian economy द्वारा जारी नवीनतम आंकड़ों के अनुसार किस राज्य में सबसे कम बेरोजगारी है? तो भैया चलो छत्तीसगढ़, यहीं पर सबसे कम बेरोजगारी है और पूरे भारत का सबसे स्वच्छ राज्य भी यही है। पूरे भारत का सबसे स्वच्छ राज्य भी यही है। छत्तीसगढ़ जो है वो पूरे भारत का सबसे स्वच्छ राज्य है और सबसे कम बेरोजगारी भी जो है वो यहीं पर है। छत्तीसगढ़ देश में सबसे कम बेरोजगारी दर वाले राज्यों में पहले स्थान पर है। छत्तीसगढ़ ने इस मार्च 2022 में 0.6 परसेंट बेरोजगारी दर्ज की है, जो अब तक की सबसे कम है। हरियाणा में बेरोजगारी दर सबसे अधिक है, इसके बाद राजस्थान है। और देश में जो बेरोजगारी की दर वर्तमान समय में है वो है सात दशमलव छह प्रतिशत, जो कि बहुत ज्यादा है। ऑल इंडिया में कितनी है? 7.6 परसेंट। राजस्थान में बहुत है। हरियाणा लिखा तो है, हरियाणा टॉप से नंबर एक पर है, उसके बाद राजस्थान है। छत्तीसगढ़ की बात करें तो ये पैंतीसवां राज्य रहा जिसने one nation one ration card को इंप्लीमेंट किया फरवरी 2022 में। इसके अलावा Guru Ghasidas national park, Tamor Pingla wild life sanctuary को मिला करके एक नया टाइगर रिजर्व बनाया जा रहा है। चीफ मिनिस्टर ने अभी हाल ही में चार नए डिस्ट्रिक्ट, छत्तीसगढ़ में चार नए जिले, मोहल्ला मानपुर, सक्ती, सारंगढ़, बिलाईगढ़ और महेंद्रगढ़, ये चार नए जिलों को बनाने की घोषणा की है। पहला स्टेट है जिसने वन संपत्ति अधिकार, यानी कि अगर आप ट्राइबल पीपल हैं तो आपको वनों में भी जमीन के पट्टे दिए गए हैं, जमीन के अधिकार दिए गए हैं, ऐसा करने वाला छत्तीसगढ़ पहला राज्य है। लेमारू एलिफेंट सेंचुरी, लेमारू हाथी अभ्यारण्य, ये छत्तीसगढ़ में है। अभी इसके एरिया को लेकर के इसको बढ़ाया जाए कि इसको घटाया जाए, कई बार इसके बारे में परिवर्तन किया गया है। तो अगर आपसे पूछा जाए कि लेमारू हाथी अभ्यारण्य कहां पर है, तो ये आपका कहां पर होगा? छत्तीसगढ़ में होगा। जेंडर इक्वलिटी इंडेक्स की बात की जाए तो ओवरऑल एसडीजी में केरला टॉप पर है, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल डेवलपमेंट के मामले में केरला टॉप पर है। लेकिन अगर आप जेंडर इक्वलिटी की बात करें, लैंगिक समानता की बात करें, तो वहां पर छत्तीसगढ़ जो है वो पहले नंबर पर आ जाता है। पिछले साल इसकी पहली पोजीशन रही थी मनरेगा के अंतर्गत रोजगार प्रोवाइड करने के लिए, और शायद इसीलिए यहां पर बेरोजगारी दर कम नजर आई है। सबसे ज्यादा मात्रा में मनरेगा के अंतर्गत रोजगार किसने प्रोवाइड किया था? छत्तीसगढ़ ने किया था। ठीक, आगे बढ़ते हैं। कैपिटल की बात की जाए तो रायपुर, गवर्नर अनुसुईया यूके, Chief minister Bhupesh Baghel. State animal wild Asian buffalo, भैंस, भैंसा। हिल मैना जो है स्टेट बर्ड है। National park Indravati national park, Kanger valley national park, Guru Ghasidas national park, Sanjay national park बोलते हैं। लोकसभा में 11 सीटें हैं, राज्यसभा में 5 सीटें हैं। कर्मा, राउत, गेड़ी, पंथी, सुआ, डंडा प्रमुख डांस फॉर्म है। 1 नवंबर 2000 को पूर्ण राज्य का दर्जा पाया था, मध्य प्रदेश से अलग कर दिया गया था। टोटल 32 डिस्ट्रिक्ट हैं, पहले 28 थे, 4 और मिला दिए तो 32 हो गए हैं। पहले 28 थे, 4 और मिला दिए तो 32 हो गए, ठीक है। हाँ, गोधन न्याय योजना इसी की है, बहुत पुरानी हो गई अब। आगे, हाल ही में किस राज्य में महिलाओं को सुरक्षित परिवहन प्रदान करने के लिए सी ऑटो स्टैंड स्थापित किया गया है? तो ये आंध्र प्रदेश के तिरुपति में स्थापित किया गया है कि महिलाओं को सुरक्षित परिवहन प्रोवाइड किया जाएगा, महिलाएं ही ऑटो चलाएंगी, महिलाएं ही बैठेंगी, एकदम सब कुछ महिलाओं के लिए होगा। तो ये कहां पर शुरू किया गया है? आंध्र प्रदेश में। महिलाओं छात्रों के सुरक्षित परिवहन प्रदान करने के लिए आंध्र प्रदेश के चित्तूर में पुलिस ने शुक्रवार को 3 सी ऑटो स्टैंड स्थापित किए हैं, जो राज्य में अपनी तरह के पहले हैं। विधायक भूमाना करुणाकर रेड्डी ने शहर के मेयर डॉक्टर आर सिरिसा और शहरी पुलिस अधीक्षक वेंकट अप्पल्ला नायडू के साथ आरटीसी बस स्टैंड, महिला विश्वविद्यालय और रुइया अस्पताल में समर्पित ऑटो स्टैंड को उद्घाटन किया गया है। अब बारी है आज के वन लाइनर की। विश्व आटिज्म जागरूकता दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? 2 अप्रैल को। इसके अलावा इंटरनेशनल चिल्ड्रन बुक डे भी 2 अप्रैल को। 4 अप्रैल को मनाया जाता है आपका, क्या मनाया जाता है? Mines day. 3 अप्रैल 2022 को विक्टर ओबार ने किस देश के प्रधानमंत्री के रूप में चौथा कार्यकाल जीता है? तो वो है हंगरी। 64वें ग्रैमी अवार्ड की घोषणा हुई। हाल ही में फीफा ने फीफा विश्व कप का शुभंकर लागू किया, जारी, जारी किया। लाइव, लाइव है शुभंकर का नाम, और ये कहां पर जारी होने वाला, फीफा विश्व कप कहां पर होने वाला है? कतर में। 1 अप्रैल 2022 को ब्लॉकचेन लॉन्च करने वाला पर्यावरण संरक्षण के केंद्र क्षेत्र में पहला संगठन कौन सा बना? संकल्प तरु फाउंडेशन। 1 अप्रैल खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम 2021 के लोगो, जर्सी और गान का शुभारंभ किया गया। ये खेल पर कहां पर आयोजित किए जाएंगे? कर्नाटक में। कॉरिडोर के लिए भारत की पहली रैपिड रेल का अनावरण मार्च 2022 में किया गया है, दिल्ली से मेरठ। केरल की एन मारिया एमटी ने राष्ट्रीय भारोत्तोलन चैंपियनशिप में कौन सा पदक जीता है? स्वर्ण पदक। और किसने अपना 100% इलेक्ट्रिफिकेशन पूरा कर लिया है? कोंकण रेलवे ने। जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया बनाए गए हैं doctor S Raju. Crunch time Narendra Modi national security crisis किसके द्वारा लिखी गई है? डॉक्टर श्रीराम चूलिया। 1 अप्रैल 2022 को भारतीय सेना ने एयरबोर्न रैपिड रिस्पॉन्स टीमों पर कहां, कहां पर हवाई अभ्यास किया? पोखरन में। दो, 3 अप्रैल 2022 को आईसीसी महिला क्रिकेट वनडे विश्व कप का खिताब किस देश ने जीता है? ऑस्ट्रेलिया ने। और centre for monitoring and Indian economy द्वारा जारी नवीनतम आंकड़ों के अनुसार किस राज्य में सबसे कम बेरोजगारी दर है? वो है छत्तीसगढ़। और हाल ही में किस राज्य में महिलाओं को सबसे सुरक्षित परिवहन प्रदान करने के लिए सी ऑटो स्टैंड स्थापित किया गया है? आंध्र प्रदेश। आज क्वेश्चन नहीं है, कल से क्वेश्चन आने शुरू हो जाएंगे। करंट अफेयर्स आपका एकदम प्रॉपर टाइप से शुरू हो जाएगा। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं। Thank you so much, bye bye, take care, ध्यान रखिएगा अपना।